बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज मैं एक्सरसाइज 3.3 स्टार्ट करूंगी, बट 3.3 में जो इंपॉर्टेंट फार्मूले हमने यूज़ करने हैं फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसको डिस्कस कर लेते हैं ताकि एक्सरसाइज को अंडरस्टैंड करना ईजी हो जाए। फर्स्ट फार्मूला हम आपके पास है log m n to the base a, ठीक है। लॉग की बेस हमारे पास ए है और एम और एन दो नंबर्स है जो कि आपस में हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं। जब टू नंबर्स मल्टीप्लाई हो रहे हो स्टूडेंट्स, आपने सिंपली क्या करना है, दोनों नंबर्स के साथ लॉग को सेपरेट कर देना है और दरमियान में आपने साइन लगा देना प्लस का, ठीक है। Log m to the base a plus log n to the base a. Base change नहीं करेंगे, बेस जो भी हो एज इट इज़ रहेगी। फिर है log m over n to the base a, यानी कि दो नंबर्स क्वोशेंट फॉर्म में लिखे हुए हैं, डिवाइड हो रहे हैं, तो भी हम क्या करेंगे, दोनों नंबर्स के साथ लॉग को सेपरेट कर देंगे, बट जो दरमियान में साइन है वो क्या आएगा, नेगेटिव साइन आ जाएगा, ठीक है। तीसरा फॉर्मूला स्टूडेंट्स हमारे पास है लॉग एम, एम की पावर में हमारे पास कोई नंबर होगा एन, सिंपली क्या करेंगे हम उस नंबर को स्टार्ट में लिख देंगे, ठीक है। तो ये जो एन है आपके पास स्टार्ट में आ गया और remaining log m to the power to the base a as it is रहा। उसके बाद चौथा हमारे पास फॉर्मूला है log n to the base a. अब देखिए हमने यहाँ पे बेस चेंज कर दी, जो बेस लिखेंगे ना, यहाँ पे मैंने बी लिखी, आप कुछ भी लिख ले, सी लिख ले, डी, जो मर्जी, जो बेस लिखेंगे आगे आपने मल्टीप्लाई का साइन लगा के वो आपने यहाँ पे नंबर लिख देना है, ठीक है। यहाँ पे एन, यहाँ पे ए एज इट इज़ रहा, एक में बेस चेंज कर दें और एक में वो नंबर चेंज कर देंगे। जबकि जो पांचवा फॉर्मूला है log n to the base a, आपने लॉग एन ले लेना है और लॉग ए ले लेना है, दोनों को डिवाइड कर देना और दोनों की बेस आपने सेम लिख देनी है, ठीक है। ये टोटल फाइव फॉर्मूले हैं जो कि हम 3.3 एक्सरसाइज में यूज़ करेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। Write the following into sum और डिफरेंस। हमें कुछ लॉग के साथ टर्म्स गिवन है, हमने इनको सम में या फिर डिफरेंस में लिखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है log a multiply by b. अब देखिए ए और बी कोई भी टू नंबर्स हो सकते हैं, वो दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। जब दो नंबर्स मल्टीप्लाई होंगे तो आपने क्या करना है, दोनों के साथ लॉग को सेपरेट कर देना और दरमियान में आपने प्लस का साइन लगा देना है, ठीक है। अब हम करते हैं पार्ट नंबर टू। ये देखिए दो नंबर्स है डिवाइड हो रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको एज इट इज़ लिखें लॉग 15.2 ओवर 30.5। अब दोनों क्वोशेंट में डिवाइड हो रहे हैं, दोनों के साथ लॉग को कर दे सेपरेट, लॉग 15.2 लॉग 30.5, क्योंकि ये डिवाइड हो रहे थे और अभी हमने फॉर्मूला देखा जब डिवाइड हो रहे होंगे तो हम लोग क्या करेंगे, नेगेटिव साइन लगाएंगे, तो दरमियान में आ गया हमारे पास नेगेटिव साइन। अब हम करते हैं पार्ट नंबर थ्री, Log 21 multiply by 5 over 8। अब देखिए न्यूमरेटर में 21 और 5 हो रहे हैं मल्टीप्लाई, तो इनके साथ मैं log 21 और प्लस का साइन लगाऊंगी क्योंकि 5 और 21 हो रहे हैं मल्टीप्लाई, बट 8 हमारे पास क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, तो इसके साथ क्या आएगा, नेगेटिव log 8। अब हम करते हैं पार्ट नंबर 4, log 7 by 15 और ये हमारे पास है क्यूब रूट। अब इसकी सबसे पहले हम पावर लिख देते हैं log 7 by 15, इसकी पावर हमारे पास है 1 बाई 3। अब log की एक प्रॉपर्टी है कि जो पावर होती है वो log के स्टार्ट में आती है, तो ये जो 1 बाई 3 है ये log के आ जाएगी स्टार्ट में, 1 बाई 3 log 7 over 15। अब ये देखिए 1 बाई 3 को अगर आप इग्नोर कर दे तो ये प्रीवियस हमारे पास ये वाला फॉर्म बन गई, सेकंड वाला, दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, दोनों के साथ log को सेपरेट कर देंगे। 1 बाई 3 log 7 माइनस log 15, ठीक है। माइनस हमने क्यों लगाया स्टूडेंट्स, क्योंकि दोनों टर्म्स डिवाइड हो रही थी, क्वोशेंट फॉर्म थी। अब हम पार्ट नंबर 5 करते हैं, log 22 पावर इसकी 1 बाई 3 और 5 की पावर है 3, तो ये आपके पास स्टूडेंट्स आ जाएगा log, पहले इन दोनों के साथ log को हम करते हैं सेपरेट, 22 की पावर 1 बाई 3 माइनस log 5 की पावर 3, ठीक है। अब देखिए ये पावर्स हैं, तो ये पावर्स क्या होंगी, log के स्टार्ट में आ जाएंगी। इन पावर्स को हम log के स्टार्ट में लिख देते हैं, 1 बाई 3 log 22 माइनस 3 log 5, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। Part number 6, log 25 multiply by 47 over 29। Numerator में ये दोनों टर्म्स हो रही है मल्टीप्लाई, 25 और 47, तो इनके दरमियान हम लोगों ने प्लस साइन लगा देना है, प्लस log 47 और 29 हो रहा है डिवाइड, तो इसके साथ नेगेटिव साइन आ जाएगा minus log 29। Question number 1 हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसका सेकंड क्वेश्चन करते हैं हम स्टार्ट। अब क्वेश्चन नंबर 2 में आपको एक एक्सप्रेशन दिया गया, आपको कहा गया इसको सिंगल log में लिखें, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स इसको मैं एज इट इज़ लिखती हूँ, log x minus 2 log x plus 3 log x plus 1 minus log x square minus 1, ठीक है। अब पहला स्टेप हमने क्या करना है, जो log के स्टार्ट में नंबर है ना उसको पावर में लिखना है। यहाँ पे 2 है और यहाँ पे 3 है, इनको हम लिख देते हैं log की पावर में, log x minus log x का स्क्वायर प्लस log x plus one इसकी पावर क्या आ जाएगी three minus log x square minus one, ठीक है। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट स्टेप में हम इस तरह करेंगे, जिन टर्म्स के साथ प्लस साइन है उनको पहले लिख लेते हैं और माइनस वालों को बाद में। एक ये प्लस वाली टर्म है और एक ये प्लस वाली है। Log x plus log x plus one का क्यूब, अब माइनस वाले लिख लें, minus log x square minus log x square minus one, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम इसको सिंगल लॉग में लिखते हैं लॉग। अब देखिए ये दोनों क्या है, प्लस इनके दरमियान साइन है, दिस मीन्स ये दोनों क्या हो रही होंगी, multiply, x into x plus one का होल क्यूब। अब इन दोनों टर्म्स के साथ क्या नेगेटिव साइन है, इसका मतलब है ये डिनोमिनेटर में आएंगे तो x square into x square minus one. अब ये एक एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, ये आ गया लॉग एक्स प्लस वन का क्यूब है, मैं इसको लिख सकती हूँ एक्स प्लस वन इंटू, इसको थ्री टाइम लिख देते हैं, x plus one into x plus one. Denominator में हमारे पास है एक्स और ये एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो ये आ गया x plus one into x minus one. एक प्लस वाली टर्म से एक प्लस वाली टर्म कैंसिल, तो ये आ गया लॉग एक्स प्लस वन, ऊपर कितनी दफ़ा, दो दफ़ा, तो स्क्वायर हो गया, नीचे आ गया x into x minus one, ठीक है। ये आपके क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है। इसको एक्सप्रेशन को हमने सिंगल लॉग के साथ लिख दिया। अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, write the following in the form of single log, ठीक है। अगेन आपको कुछ टर्म सम और डिफरेंस में गिवन है, आपने इनको सिंगल लॉग के साथ लिखना है। फर्स्ट पार्ट है log twenty one plus log five. अब देखिए इन दोनों टर्म्स के दरमियान प्लस का साइन है, इसका मतलब है ये दोनों टर्म्स आपस में क्या हो रही है, multiply, log twenty one multiply by five. Part number two, log twenty five minus two log three. अब देखिए टू लॉग के स्टार्ट में है, तो सबसे पहले हम लॉग के स्टार्ट में जो वैल्यू उसको पावर में लिखते हैं, ये थ्री की पावर हो जाएगी, log twenty five minus log three का स्क्वायर, ठीक है। तो ये देखिए माइनस साइन है, इसका मतलब है कि क्या होंगे हमारे पास क्वोशेंट फॉर्म में ट्वेंटी फाइव ओवर थ्री का स्क्वायर। अब हम करते हैं part number three, two log x minus three log y. यहाँ पे पहले स्टेप में स्टूडेंट्स हमने पावर्स को क्या करना है, लॉग के स्टार्ट में, सॉरी स्टार्ट में इनको पावर में लिखेंगे, लॉग एक्स का स्क्वायर माइनस लॉग वाई का क्यूब। अब ये नेगेटिव साइन है तो ये डिनोमिनेटर में आ जाएंगे log x square over y cube. अब चौथा पार्ट है log five plus log six minus log two. इन दोनों के दरमियान स्टूडेंट्स है प्लस साइन, इसका मतलब ये दोनों आपस में हो रही है multiply, five multiply by six, two वाली टर्म के साथ है नेगेटिव साइन, इसका मतलब है ये क्या होगी हमारे पास क्वोशेंट में आएगी डिनोमिनेटर में।
क्वेश्चन नंबर फोर है कैलकुलेट द फॉलोइंग, ठीक है। इसके टोटल टू पार्ट्स हमने इनकी कैलकुलेशंस करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसको as is as it is लिखती हूँ, log two to the base three multiply by log eighty one to the base two, ठीक है। जो स्टार्टिंग में मैंने आपको फार्मूलाज बताए उसमें से फिफ्थ वाला फार्मूला हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं वो फार्मूला लिखती हूँ, log n to the base a is equal to log n over log a, ठीक है। जो नंबर है पहले उसका log और उसको डिवाइड कर देंगे बेस के log से। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे log two over log three हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन का sign, log eighty one over log two, log eighty one over log two, ये log टू से log टू कैंसिल हो गया तो remaining log eighty one over log three, ठीक है। अब एटी वन को मैं साइड पे करती हूँ फैक्टराइज, थ्री पे डिवाइड होगा, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे स्टूडेंट्स थ्री हमारे पास आ गया फोर टाइम, तो मैं एटी वन को लिख सकती हूँ log थ्री की पावर फोर ओवर log थ्री। अब ये थ्री की पावर है फोर, तो log की प्रॉपर्टी है जो पावर है वो स्टार्ट में आती है, इसको हम स्टार्ट में लिख देते हैं four log three over log three. Log three से log थ्री कैंसिल हो गया तो हमारा आंसर आ गया स्टूडेंट्स फोर। अब इसका करते हैं हम part number two. First of all इसको एज इट इज़ लिखेंगे log three to the base five multiply by log twenty five to the base three. अब हम फिफ्थ वाला फॉर्मूला लिखेंगे log n to the base a, तो यहाँ पे आएगा log n और इसको डिवाइड करेंगे बेस के log से log a, ठीक है। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इन दोनों को लिख देते हैं log three over log five, ठीक है, multiply by log twenty five over log three, ये दोनों कैंसिल हो गए, log twenty five over log five. अब ट्वेंटी फाइव हमारे पास है फाइव का स्क्वायर, ठीक है, तो इसको मैं लिख सकती हूँ five square over five over log five, sorry. ये पावर हमारे पास आ गई स्टार्ट में log five over log five, ये दोनों कैंसिल हो गए तो हमारे पास आंसर आ गया टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर भी हमारा हो गया स्टूडेंट्स कंप्लीट। अब इसका लास्ट क्वेश्चन नंबर फाइव मैं करती हूँ स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर फाइव है if log two is equal to zero point three zero one zero, log three is equal to zero point four seven seven one and log five is equal to zero point six nine nine zero, then find the values of the followings. आपको log टू, log थ्री और log फाइव की वैल्यू दे दी गई है, आपने इनको यूज़ करके गिवन क्वेश्चन को सॉल्व करना, उनकी वैल्यूज़ को फाइंड करना, ठीक है। तो पहला है log thirty two, log thirty two. अब स्टूडेंट्स हमारे पास log थर्टी टू की वैल्यू डायरेक्ट नहीं गिवन, अब इसको हम करेंगे फैक्टराइज।
टू वन ज़ार टू, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू एट ज़ार सिक्सटीन, टू फोर ज़ार एट, टू टू ज़ार फोर एंड टू वन ज़ार टू। तो टू हमारे पास आ गया फाइव टाइम। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ लॉग टू की पावर फाइव। अब लॉग की प्रॉपर्टी आपने अभी खुद पीछे देखी क्या होती है, पावर को हम स्टार्ट में कर देते हैं। तो ये जो फाइव है ये आ जाएगा स्टार्ट में लॉग टू। अब ये लॉग टू की वैल्यू तो हमें गिवन है, हम सिंपली ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं five into zero point three zero one zero. अब इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दें तो मल्टीप्लिकेशन से स्टूडेंट्स आंसर आ गया वन पॉइंट फाइव ज़ीरो फाइव। ठीक है, ये हमारे फर्स्ट पार्ट का आंसर है। पार्ट नंबर टू है लॉग ट्वेंटी फोर। ठीक है, लॉग ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर को भी फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टूडेंट्स करते हैं फैक्टराइज। टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू थ्री ज़ार सिक्स, थ्री वन ज़ार थ्री। टू थ्री दफ़ा आया और थ्री वन टाइम है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं लॉग टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री। अब ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो दोनों के साथ हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, लॉग को कर देते हैं सेपरेट। लॉग टू की पावर थ्री प्लस लॉग थ्री। अब ये जो टू की पावर थ्री में थ्री है, इस पावर को हम ले लेते हैं लॉग के स्टार्ट में, थ्री लॉग टू प्लस लॉग थ्री। ठीक है, यहाँ पे लॉग टू और लॉग थ्री की सिंपली हम लोग वैल्यू यहाँ से पुट कर देंगे, two three as it is zero point three zero one zero plus log three हमारे पास है zero point four seven seven one. First of all students इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करता है तो ये आंसर आ गया zero point nine zero three zero. अब इसमें हमने zero point four seven seven one को ऐड करना है, तो ऐड करने के पास हमारे पास आंसर आया three one point three eight zero one. ये हमारे पार्ट नंबर टू का आंसर है। लॉग थ्री वन बाई थ्री और ये हमारे पास है स्क्वायर रूट। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं नाइन, नाइन में वन ऐड कर देंगे टेन, तो ये आ गया लॉग टेन बाई थ्री। और यहाँ पे स्क्वायर रूट है, मीन्स के पावर हमारे पास है वन बाई टू। ठीक है, तो पहले स्टेप में मैं पावर ले आती हूँ स्टार्ट में लॉग टेन बाई थ्री। अब टेन को हम लिख सकते हैं students two multiply by five, one by two log two multiply by five over three. अब ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो इनके साथ लॉग जब हम लिखेंगे सेपरेटली तो वो ऐड हो जाएगा one by two bracket log two plus log five minus log three. ठीक है, क्योंकि थ्री हमारे पास है डिनोमिनेटर में तो इसलिए यहाँ पे नेगेटिव साइन हम लोगों ने लगाया। वन बाई टू लॉग टू की वैल्यू हमारे पास है zero point three zero one zero, log five है zero point six nine nine zero और लॉग थ्री है zero point four seven seven one. इन तीनों टर्म्स को कैलकुलेटर पे सॉल्व कर लेते हैं।
One by two zero point five two two nine, ठीक है। अब इसको हम फर्दर टू पे डिवाइड कर देंगे स्टूडेंट्स, तो टू पे डिवाइड करने के पास बाद हमारे पास आंसर आ गया zero point two six one four. ये हमारे पार्ट नंबर थ्री का आंसर है। पार्ट नंबर फोर है log eight by three. First of all इसको एज इट इज़ लिखते हैं लॉग एट ओवर थ्री, ठीक है। तो एट हमारे पास होता है टू की पावर थ्री, टू को थ्री टाइम लिखते हैं, इसको लिखते हैं लॉग टू की पावर थ्री ओवर थ्री। डिनोमिनेटर में है तो इनको हम लोग सेपरेट करेंगे, लॉग टू की पावर थ्री माइनस लॉग थ्री। अब ये जो थ्री है इस पावर को हम ले लेते हैं स्टार्ट में, three log two minus log three. Log two और लॉग थ्री की स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, तो लॉग टू हमारे पास है zero point three zero one zero और लॉग थ्री है हमारे पास zero point four seven seven one, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ गया नाइन ज़ीरो थ्री ज़ीरो। अब इन दोनों को सिंपली हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो इन दोनों को सॉल्व करके स्टूडेंट्स आंसर आ गया zero point four two five nine. ये हमारे पार्ट नंबर फोर का आंसर है। अब इसका लास्ट पार्ट नंबर फाइव हम करते हैं स्टार्ट, लॉग थर्टी। तो थर्टी को पहले हम कर लेते हैं फैक्टराइज, टू वन ज़ार टू, टू फाइव ज़ार टेन, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पे टू थ्री फाइव तीनों का प्रोडक्ट आ जाएगा, लॉग टू थ्री फाइव। अब इन तीनों के साथ लॉग को हम कर देते हैं सेपरेट, और क्योंकि ये तीनों हो रहे हैं मल्टीप्लाई तो इनके दरमियान साइन आएगा हमारे पास प्लस का। अब सिंपली हम इन तीनों की वैल्यू पुट कर देते हैं जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन है zero point three zero one zero, log three हमारे पास है zero point four seven seven one और लॉग फाइव है zero point six nine nine one, sorry nine nine zero. इन तीनों वैल्यूज़ को सिंपली ऐड करते हैं, तो इन तीनों को स्टूडेंट्स ऐड करके आंसर आ गया one point four seven seven one, ठीक है। ये हमारे पार्ट नंबर फाइव का आंसर है। हमारी एक्सरसाइज 3.3 स्टूडेंट्स हो गई है कंप्लीट। होप सो आप सबको क्लियर हो गई है। अगर आपको मेरा टीचिंग मेथड पसंद आया हो तो वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे subscribe and please share it with your friends. Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।